आम चुनाव को लेकर Congress और भारतीय जनता पार्टी जहां एक दूसरे को सियासी पटखनी देने के लिए नए नए तरीके ईजाद करने में जुटी है, इधर संसद से सस्पेंशन का दौर जारी है। तो दूसरी ओर विपक्ष ने आईएनडीआईए की बैठक के जरिए पीएम मोदी को हराने के लिए बैठक में रणनीति और प्रधानमंत्री चेहरे पर चर्चा कर आम सहमति बनाने पर जोर दिया है। बीते कल ही बैठक के बाद ऐसा लगा कि जैसे खड़गे ही प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार हो सकते हैं, लेकिन क्या Sonia Gandhi बेटे Rahul Gandhi को किनारे लगते हुए देख सकती हैं? इधर खबर थी कि इसे सुन लालू और नीतीश बैठक से नाराज होकर निकल गए। हालांकि आम आदमी पार्टी के सांसद Raghav Chadha को लगता है कि बैठक के बाद कुछ सार्थक परिणाम निकल रहे हैं। Raghav Chadha ने इसे बैठक को लेकर कहा कि कल के विपक्षी गठबंधन की बैठक में पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री Mamata Banerjee और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने प्रधानमंत्री चेहरे के रूप में Congress प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम का प्रस्ताव रखा है, जिसे चर्चा और संवाद के बाद निर्णय लिया जाएगा। Raghav Chadha ने जानकारी दी कि उनका 55 साल का लंबा एक अच्छा राजनीतिक करियर रहा है। वो राजनीति के दिग्गज होने के साथ साथ एक समाज सुधारक भी रहे हैं। इसका सीधा फायदा विपक्षी गठबंधन को होगा।
देखिए, कल इंडिया गठबंधन की बैठक में आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी ने और बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee जी ने, दोनों ने मिलकर आदरणीय मल्लिकार्जुन खड़गे साहब का नाम प्रस्तावित किया था। मुझे लगता है कि इस विषय पर अब चर्चा होगी, डायलॉग और डिस्कशन के बाद डिसीजन लिया जाएगा। मल्लिकार्जुन खड़गे साहब एक बहुत बड़े नेता हैं इस देश के। मुझे बतौर राज्यसभा सांसद उनकी लीडरशिप में काम करने का मौका मिलता है राज्यसभा में, और उनका एक 55 साल का एक बहुत ही बेहतरीन पॉलिटिकल करियर रहा है। वो एक पॉलिटिकल ल्यूमिनरी के साथ साथ एक सोशल रिफॉर्मर भी रहे और बहुत ही संघर्षशील जीवन रहा उनका। मुझे लगता है कि उनके अनुभव से, जो एक साधारण ब्लॉक लेवल के कार्यकर्ता के तौर पे उन्होंने एक पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करी थी, आज उस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, राज्यसभा में लीडर ऑफ अपोजिशन हैं, उनके अनुभव से बहुत लाभ देश को हो सकता है और वो एक, मैं कहूँ, एक बहुत बढ़िया नेता साबित होंगे।
सर, और किन किन मुद्दों पर सर मीटिंग में चर्चा हुई?
देखिए, कई विषयों पे चर्चा हुई और जो जैसे जैसे चर्चा होगी हम आपको ज़रूर वो सारी चीज़ें बताएंगे। आगे सीट शेयरिंग का कार्यक्रम शुरू होगा, फिर हमारा जो कैंपेन है उसका रोल आउट होगा। तो इंडिया गठबंधन पूरी मजबूती से एकजुटता के साथ काम करेगा और मुझे लगता है कि 2024 में एक वैकल्पिक सरकार देने में हम लोग सफल होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।
ऐसे में केजरीवाल, Raghav Chadha समेत भले ही Mamata Banerjee ने खड़गे को पीएम के रूप में बेहतर कैंडिडेट दिखा हो, लेकिन नीतीश, लालू, उद्धव के साथ ही Congress की पूर्व अध्यक्षा Sonia Gandhi को ये कितना रास आएगा, ये तो वक्त ही बताएगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी के हम और ताजा अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें वनइंडिया हिंदी।